डेबिट अमाउंट में कितना टोटल है यहाँ देख सकते हैं आप, और क्रेडिट अमाउंट में कितना टोटल है तो ये शो कर रहा है, देख सकते हैं।
Hey guys, what's up, मैं हूं आपका दोस्त हमार, welcome to Tally with Hamad.
दोस्तों आप जैसे ही daybook total की TXT TDL file को डाउनलोड करोगे तो काफ़ी ज़्यादा चांसेस है कि ये फाइल आपके डाउनलोड के फोल्डर में शो करेगी। तो आपको सिंपली इसके ऊपर क्लिक करना है और ये जो ऊपर की साइड पे कॉपी पाथ, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। तो जैसे आप क्लिक करोगे तो ये जो फाइल है इसका पाथ कॉपी हो जाएगा। अभी आपको ओपन करना है tally prime. अभी मैं हूँ गेटवे ऑफ टैली में, कंपनी ओपन करके रखी है मैंने। तो यहाँ पे मैं जाऊँगा डिस्प्ले मोर रिपोर्ट्स में, यहाँ पे डी प्रेस करेंगे और यहाँ पे डे बुक जो है उसके लिए भी हम प्रेस करेंगे डी। तो जैसे हमने डी प्रेस किया तो हम आ चुके हैं डे बुक में। अभी यहाँ पे आप देख सकते हैं नीचे की साइड पे टोटल शो नहीं हो रहा है। तो अब इसके लिए हम जो TDL file हमने डाउनलोड की है उसे tally prime में लोड करेंगे। उसके लिए हम जाएंगे हेल्प में, यहाँ पर आप देख सकते हैं हेल्प है, 1 प्रेस कर सकते हो या फिर आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हो। तो TDLs and add-ons पे आपको क्लिक करना है और ये जो विंडो है TDL management की, ये विंडो ओपन हो जाएगी। अभी आपको क्लिक करना है यहाँ पे राइट साइड पे जो हमने हेल्प पे क्लिक किया था उसके नीचे की साइड पे मैनेज लोकल TDLs, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। Load selected TDL files on startup, यहाँ पे आपको यस करना है, उसके बाद एंटर करना है और उसके बाद यहाँ पे आप स्पेस, यहाँ पर हमने जो पाथ सेलेक्ट किया था उसको पेस्ट कर देना है। स्टार्टिंग में और एंड में जो डबल इन्वर्टेड कोमा है उसको हम डिलीट करेंगे। तो सिंपली मैं एंड में बैक स्पेस प्रेस करूंगा और इसे डिलीट कर दूंगा डबल इन्वर्टेड कोमा को, और होम प्रेस करूंगा और डिलीट बटन को प्रेस करके मैं आगे वाला जो स्टार्टिंग में जो डबल इन्वर्टेड कोमा था उसे भी डिलीट कर दूंगा। उसके बाद मैं एंटर करूंगा, एंटर करूंगा और फिर से एंटर करूंगा तो जो हमारी TDL file है वो tally prime में लोड हो चुकी है। ये जो फाइल है tally ERP 9 में भी आप इसे यूज़ कर सकते हो। अभी मैं यूज़ कर रहा हूँ tally prime 4.0, तो इसमें भी आप यूज़ कर सकते हो, ठीक है। अब जैसे मैंने टैली में वो जो TDL file है daybook total उसे लोड किया तो आप नीचे की साइड पर आप देख सकते हैं यहाँ पे आप देख सकते हैं टोटल जो है शो कर रहा है। डेबिट का जो भी डेबिट अमाउंट है, जैसे 1 Feb 2024 में डेबिट अमाउंट में कितना टोटल है यहाँ देख सकते हैं आप, और क्रेडिट अमाउंट में कितना टोटल है तो ये शो कर रहा है, देख सकते हैं। ऐसे आप tally prime में या tally ERP 9 में डे बुक में डेबिट अमाउंट की पर डे वाइज या फिर आप अगर आप चाहें तो जो पीरियड उसे भी चेंज कर सकते हैं। तो जैसे आप पीरियड चेंज करोगे तो पीरियड का जो भी टोटल है वो भी शो करेगा।
जो भी आप पीरियड चेंज करोगे, सिलेक्ट करोगे, उसका डेबिट अमाउंट का टोटल और क्रेडिट अमाउंट का टोटल नीचे की साइड पे आपको शो कर जाएगा। सो गाइस, ऐसे ही आप डे बुक का जो भी टोटल अमाउंट है, डेबिट अमाउंट या क्रेडिट अमाउंट, उसका टोटल आप इजीली पीरियड वाइज या फिर डेली बेसिस में जो जो ट्रांजेक्शन होते हैं उनका टोटल यहाँ पे आप देख सकते हैं डे बुक की स्क्रीन में। तो ऐसी ये थी आज की वीडियो। I hope आज कोई आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, इस वीडियो को शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। ऐसे ही वीडियोस के लिए आप tally with hamad को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching, bye bye.